संतोस दुएन की तरब से राम राम सभी को और आज हमारा पॉलिश का है तीसरा दिन तो आज यह मिस्तरी थोड़े लेट आये थे इनको थोड़ी डांटी पड़ गई है तो पता नहीं काम तो ठीक करोगे ना काम में मत कोता ही वर्थ यह में डांट पड़ गई और मुझे पत की ज़र अपिर तीसरे दिन? फिनिशिंग अच्छा अब यह फिनिशिंग पर आ गये हैं दिरे दिरे करके तो अभी यह थोड़ी सी और गाड़ी पोलिश लगाएंगे और इसमें चमक आती जाएगी फिनिशिंग कितनी बार करते हो? अब टाइम लगेगा अच्छा कितना अब टाइम शाम तक हो जाएगी अच्छा तो यह फिनिश हो जाएगी और जैसे मैंने बताया था यह इन्होंने भर दिये हैं अगर आप भी घर में पोलिश करवा रहे हो ऐसा कोई मिस्तरी नहीं करें तो आप इनको बोल के यह आप भरवा सकते हो कई बार जल्दी के काम मे भी हमारा जल्दी जल्दी कर दो तो उसमें यह फिर छूट जाता है और आजकल अगर हम फरनीचर घर में बनवाते हैं तो पोलिश भी घर में हो जाती है हमें फरनीचर की दुकान पर उठा कर ले जाने की कोई जरूरत नहीं है अच्छा सस्ता टिकाओ फरनीचर तयार हो ज क्योंकि हम जो बजार का लाते हैं उसमें टिकाओ पर नहीं होता वो कभी यह पटियां उधरने लग जाएगी यह वाली यह अलग हो जाएंगी वह फैविकोल से चिपका देते हैं लेकिन यहां यह किल्लें लगाके और उसको ठोकते हैं उसके बाद इसकी बराई होती है चा अधर होता है जैसे इस सब को डख देंगे यह कुछ पता नहीं चलेगा और अंधर तो सम्माई का है तो वस आज का दिन में शायद खतम हो जाना चाहिए तो यह है फरनिचर की पोलिश का तीसरा दिन अब आगे जैसा भी होगा वो मैं फिर आपको दिखाऊंगी और यह जो दिवार में अमारे बिजली के जो बोर्ड है उसके लिए कटिंग हो जाती है तो यहां से बोर्ड इस तरफ निकलाएंगे लाइट वाइट निकालने के काली ये और ये दो स्वीच के लिए बोर्ड काट देंगे कार्पेंटर ने आप कि इस मिद्र वाइन के अच्छा काम हो जाएगा सामान यह मंगवा लेते य bleak ये खेंग मार और यह शिप्रीट और फैवि कॉल चाक मिटी पोस्तीज िसमाना यह इनको लाकर देखें यह इनको प्रहिए सिप्रीट यह लाखदाना दौत रहागा है ये पिशा हुआ है ना लागदाना पहले साब उताता था उसमें ज्यादा टाइम लगता था गलने में अब ये पिशा हुआ देने लग गए है चलोगे तो तीसरे दिन का मारा प्रोसीजर अरब चल रहा है थोड़ी थोड़ी चमक अब आने लग लिए